नमस्कार, मैं भाषा और आप देख रहे हैं NewsClick पर khoj khabar कार्यक्रम। यह बजट था, यह बजट है, यह अमृत काल की झांकी। यह सवाल तमाम भारतीय नागरिकों के दिल दिमाग में है कि यह अमृत काल की बात है, विष काल की बात है, यह कौन सा काल है जिसमें हमारी वित्त मंत्री NirmalaSitharaman इस पूरे देश को ले जाना चाहती हैं। ये कैसा अमृत काल है जिसमें बजट में कितना आवंटन स्वास्थ्य पर हुआ, कितना आवंटन शिक्षा पर हुआ, कितना कृषि पर, नरेगा पर, दलितों और आदिवासियों के हिस्से में कितना आवंटन हुआ, इसका एक शब्द में बजट भाषण में जिक्र नहीं। क्या वजह है? किस तरह से आम भारतीय नागरिक इस बजट को देखे? क्या यह बजट पहले वाले बजटों की तरह पूरी तरह से देश के अमीर के पक्ष में खड़ा है, कॉरपोरेट के पक्ष में खड़ा है? इसमें कौन से ऐसे पहलू हैं जिन्हें आपको और हमें बहुत पैनी निगाह के साथ देखना, टटोलना बेहद जरूरी है। खबर की खोज, सच की पड़ताल, जनपक्ष नजरिया, बेखौफ बेबाक, सत्ता का झूठ बेनकाब, आग में तपी पत्रकारिता दागती है सवाल दर सवाल। जब इस बजट की हम बात करते हैं तो क्या इसमें जो नौकरी पेशा तबका है उसके लिए कोई जगह है? जो रोजगार के लिए दर दर भटक रहा नौजवान है उसके लिए कोई ठोस योजना है? अर्बन एम्प्लॉयमेंट की बात जो बहुत लंबे समय से लोग उठा रहे हैं, तमाम अर्थशास्त्री उठा रहे हैं, क्या उस ओर हमारी वित्त मंत्री का, मोदी सरकार का ध्यान गया? क्या किसान जो बहुत बुनियादी आंदोलन देश में कर चुके हैं, तेरह महीने सड़कों पे काट चुके हैं, उनकी जो मांगे हैं उनके मद में कुछ खर्च इस बजट में किया गया, कुछ वादा किया गया? या मान लीजिए जो छोटे लघु उद्योग चलाने वाले लोग हैं उनके बारे में कोई नई योजना, नया आवंटन? यह सब कुछ इसलिए बहुत ज़रूरी है चर्चा करना जब हम बजट पे चर्चा करते हैं, क्योंकि पिछले दो सालों में भारत ने देखा है कि जब कोरोना महामारी से हम जूझ रहे थे, सब कुछ बंद था, अर्थव्यवस्था रसातल में जा रही थी, तब दरअसल यही वह क्षेत्र हैं, खासतौर से कृषि क्षेत्र, जिसने संभाला था पूरी की पूरी अर्थव्यवस्था को। जब करोड़ों लोग वापस घरों में पहुंचे, गांवों की तरफ गए, तब उन्हें रोजगार इसी कृषि व्यवस्था ने दिया था। लेकिन आप देखिए कि मनरेगा का जिक्र तक नहीं होता भाषण में, और मनरेगा के पक्ष में आवंटन में कोई बढ़ोतरी नहीं होती। असल शब्दों में कहिए तो मनरेगा जैसी महत्वपूर्ण जो योजना है जो ग्रामीण भारत में रोजगार पैदा करती है, उसकी गारंटी देती है, उसके बारे में कोई बात नहीं, उसके आवंटन को बढ़ाने के लिए एक कदम नहीं बढ़ाता यह बजट। इसके उलट आप देखिए कि इस बजट में, बजट भाषण में किस तरह से वित्त मंत्री ने पूरा जोर दिया, यह बताने की कोशिश की कि जो हमारे विकास की गाड़ी है, जो विकास काफी समय से लापता है, उस गाड़ी को आगे बढ़ाने का काम निजी क्षेत्र के नेतृत्व में होगा। यानी प्राइवेट सेक्टर लेड डेवलपमेंट की बात बहुत बार की nirmala sitharaman जी ने। अब मजेदार बात यह है कि पिछले 8 सालों से यह जो प्राइवेट सेक्टर लेड डेवलपमेंट है वह पूरी अर्थव्यवस्था को धोखा दे रहा है और यह बात तमाम अर्थशास्त्री देश के अलग-अलग स्तरों से बोल रहे हैं। यहाँ आपको याद दिला दें कि 1991 यानी जब से देश में उदारीकरण का दौर शुरू हुआ, सरकारी के ऊपर निजी का दबदबा, या यूँ कहिए कि यह बताने की कोशिश हुई पूरे देश को कि प्राइवेट ही देश के लिए भला है, तब से लेकर अभी तक पहली बार ऐसा हुआ कि निजी निवेश इतना कम हुआ है। 20 करोड़ नौकरियाँ तकरीबन गायब हो गई हैं। सख्त जरूरत है इस समय देश के नौजवानों को नौकरी की। और बजट पेश होता है, सरकार अपना ही वादा कि वह 10 करोड़ नौकरियाँ देगी खुद ही भूल जाती है। वह खुद ही भूल जाती है, एक शब्द जिक्र नहीं होता। 5 ट्रिलियन डॉलर Economy में तब्दील भारत को करना था, यह Economy वहाँ से वहाँ बढ़नी थी। इन सब के बारे में एक शब्द का चर्चा नहीं होता। वजह, वजह वित्त मंत्री बाकी शब्दों में जो अमृतकाल का मायाजाल, अ, पूरा का पूरा बजट में बुना है, जिस तरह से बाकी ग्लैमरस योजनाओं के बारे में चर्चा हुई है वह तकरीबन वही है जो पिछले बजट में हमने देखी हैं, चाहे वह स्मार्ट सिटी की बात हो या इस बार जिस तरह से करेंसीज को लेकर बातचीत हुई है, वह सारी की सारी चीजें। लेकिन हम वापस पहुँचेंगे मनरेगा के बारे में। अब आप देखिए कि वह मनरेगा जो ग्रामीण भारत में रोजगार पैदा करता था, उसे उसका जिक्र बजट में तो नहीं है, लेकिन जो बजट के डिटेल्स हैं उसके मुताबिक 25,000 करोड़ रुपए उसमें कम कर दिया गया है। और वहीं दूसरी तरफ डिजिटल इंडिया पर जोर है, यह नया झुंझुना है। इसी के साथ-साथ जो महँगाई की मार है, पेट्रोल डीजल के दामों में जो आग लगी, हमारे आपके घरों में जिसकी बहुत तपिश महसूस की गई, रसोई गैस की कीमतों में जो उछाल आया, जिसने बड़े पैमाने पर साधारण घरों पे जबरदस्त असर डाला, उसने निश्चित तौर पर वित्त मंत्री का, सरकार का सरकारी खजाना भर दिया। और उसी के दम पर वित्त मंत्री ने बजट भाषण में यह दावा किया कि पहली बार जीएसटी कलेक्शन सर्वाधिक हुआ है, लेकिन दिक्कत इस बात की है कि यहाँ पर जीएसटी कलेक्शन को लेकर खूब दावे किए जा रहे हैं, बताया जा रहा है कि कितना सफल इंप्लीमेंटेशन हुआ, लेकिन कहीं से भी यह बात का जिक्र नहीं हुआ या आश्वासन नहीं दिया गया कि जो भीषण महँगाई देश ने झेली है उस पर कोई नियंत्रण होगा। महँगाई की मार, पेट्रोल डीजल के दामों में जो आग लगी थी, रसोई गैस ने जिस तरह से आम भारतीय नागरिक घरों को प्रभावित किया था, उसने किस तरह से सरकारी खजाने को भरा, जिसके दम पर वित्त मंत्री ने दावा किया कि इस बार जीएसटी कलेक्शन सर्वाधिक हुआ है, रिकॉर्ड हुआ है। लेकिन सरकार यह बताने में नाकाम रही कि यह जो जीएसटी कलेक्शन है, दरअसल यह हमारी आपकी गाढ़ी कमाई जो हमारी जेबों से छीनी गई उसकी बदौलत हुआ है। और यह सारी की सारी जो महँगाई पर आधारित पूरा का पूरा विकास का झुंझुना है, यह कहीं से भी रोजगार पैदा करने वाला नहीं है। ऐसा लगता ही नहीं यह बजट भाषण सुनकर, बजट पर निगाह डालकर कि पिछले दो सालों से देश भीषण आर्थिक मंदी के दौर से गुजर रहा था, भीषण आपदा से गुजरा देश। ऐसे में सारा का सारा जोर जो बजट का है वह इंफ्रास्ट्रक्चर के बारे में है, उसको लेकर बहुत लंबी चौड़ी योजनाएँ हैं। लेकिन सबसे बड़ा सवाल ये कि क्या इन योजनाओं से जो इंफ्रास्ट्रक्चर पर लगातार जोर दिया जा रहा है, इससे आम भारतीय नागरिकों को तुरंत मदद मिलेगी? भीषण बेरोजगारी को झेल रहे देश को कोई मदद मिलेगी? निश्चित तौर पर नहीं। इस बारे में हमने बातचीत की देश के वित्त सचिव रह चुके एक ऐसे शख्स से जिसने तमाम बजटों को बहुत करीब से देखा है। आइए सुनते हैं अरविंद मायाराम जी को कि वह किस तरह से इस बजट को देखते हैं और इसकी जो खामियाँ हैं उन्हें हमारे सामने रखते हैं।
वित्त मंत्री हैं, उन्होंने कहा कि ये प्राइवेट लेड इन्वेस्टमेंट ग्रोथ होगी और सारा फोकस उस पे है। पेंडेमिक का दो दौर हम देख चुके हैं, इसमें इस बजट से अपेक्षा क्या थी, कहाँ निराश करता है ये बजट? क्योंकि आम नागरिकों का कहना है कि इसमें बहुत कम राहत मिली है, नौकरी की बात है लेकिन कोई ठोस आंकड़ा नहीं है।
रिपोर्ट मतलब उनका जो एक रिपोर्ट कार्ड है वो ये कॉन्फिडेंस नहीं इवोक करता है। बिकॉज़ जैसे लास्ट ईयर का मैं सीजीए की रिपोर्ट देख रहा था, नवंबर की जो कंट्रोलर जनरल ऑफ अकाउंट्स हैं भारत सरकार के, उनकी रिपोर्ट के हिसाब से तो जो कैपिटल एक्सपेंडिचर लास्ट ईयर का टारगेटेड था वो नवंबर तक 50% भी नहीं हुआ था। तो इसका जो जितना उन्होंने कहा था पिछले बजट में कि हम इतना करेंगे, वो उतना खर्चा वो नहीं कर पाए थे।
यानी कि जितना उन्होंने टारगेट किया था खर्चा, वो खर्चा नहीं कर पाए।
और नवंबर तक वो 50 परसेंट से कम था, तो नवंबर से लेके मार्च के बीच में वो बाकी 50 परसेंट कंप्लीट होगा, ये देखना आ, मुश्किल लगता है। आ, हमें देखना पड़ेगा आगे नंबर क्या आते हैं, लेकिन ये थोड़ा डिफिकल्ट लगता है कि वो अपने टारगेट को लास्ट ईयर वाले इन्वेस्टमेंट टारगेट को मीट कर पाएंगे। एक और फिगर इंटरेस्टिंग ये है कि अभी इस समय जो इंस्टॉल्ड कैपेसिटी है फॉर इंस्टेंस मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर में, जो लार्जली प्राइवेट सेक्टर ड्रिवन है, उसमें जो इंस्टॉल्ड कैपेसिटी है उसका केवल 60 टू 65 परसेंट ही यूटिलाइज हो रहा है, which means कि 35 टू 40 परसेंट उसमें स्लैक है अभी, जो कैपेसिटी इंस्टॉल्ड है लेकिन उसका यूटिलाइजेशन नहीं हो रहा। ऑब्वियसली यूटिलाइजेशन नहीं होने के का कारण, बड़ा कारण ये है कि डिमांड नहीं है मार्केट में। और डिमांड क्यों नहीं है वो हमें आम दिख रहा है, क्योंकि हमने जैसे अभी लेटेस्ट इनइक्वालिटी की रिपोर्ट में देखा था कि 22 बाईस प्रतिशत तक गिरावट आई है बहुत सारे हाउस होल्ड्स की इनकम में, जो मिडिल इनका मिडिल middle class के हैं या लोअर middle class इनकम के भी जो हैं या गरीब भी हैं, तो उनमें बहुत ज़बरदस्त गिरावट आई है उनकी इनकम्स में। तो ऑब्वियसली डिमांड नहीं हो, डिमांड जनरेट कहाँ से होगी? तो इसलिए ये मानना कि हम पहली बात तो इतना खर्चा कर पाएंगे 10 लाख करोड़, जब हम पिछले साल साढ़े सात लाख करोड़ तक भी नहीं, साढ़े पाँच लाख करोड़ भी नहीं कर कर पा रहे हैं पूरा, तो इस साल हम इतना कर पाएंगे, एक तो ये देखना है हमें कि ये ये कैसे होगा। और ये अगर कर, ये मान लीजिए ये इतना करने की स्थिति में है भी, तो इससे कितना कुछ प्राइवेट सेक्टर को इंसेंटिव मिलेगा अपना इन्वेस्टमेंट क्रिएट करने के लिए। एक फिगर हमें याद रखना चाहिए कि पिछले आठ साल में, मैं पिछले दो साल की बात नहीं कर रहा हूँ, पिछले आठ साल के अंदर प्राइवेट इन्वेस्टमेंट जिस तरह से कम हुआ है Economy में, ये एक अपने आप में रिकॉर्ड है। 1991 के बाद से कंटिन्यूअसली इतनी गिरावट प्राइवेट इन्वेस्टमेंट में पहले कभी नहीं देखी गई, और ये आठ साल का है रिकॉर्ड। तो इसलिए ये कहना कि हम प्राइवेट सेक्टर लेड ग्रोथ में बिलीव करते हैं और उसको एक्चुअली ट्रांसलेट करने में काफी हमें अंतर इसके अंदर दिख रहा है। अभी इस पे बेसिक जो सरकार का जो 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 सरकार जिस पे डिपेंड कर रही है वो है बेसिकली जो इन्वेस्टमेंट करेगी वो इंफ्रास्ट्रक्चर के ऊपर, और उससे कोई इमीडिएट राहत आम आदमी को मिलती हो, जो गरीबी की सीमा के नीचे चले गए हैं बहुत सारे लोग, उनको कोई इससे रिलीफ मिलने वाला हो, जिनकी इनकम्स बहुत कम हो गई उनको रिलीफ मिलने वाला हो, ऐसा इस बजट से नहीं लगता।
आइए चलते हैं किसानों की तरफ। किसानों के लिए द्रोण की बात है कि द्रोण से असेसमेंट किया जाएगा कि उनकी फसलों का हाल क्या है। यह भी बात की गई है कि जमीन का जो रिकॉर्ड है उसका डिजिटलाइजेशन होगा। लेकिन दिक्कत यह है कि जिसकी मांग देश का किसान कर रहा है उस बारे में कोई चर्चा, कोई वायदा नहीं किया गया है।
कुल मिलाकर इस बजट में 4.2 फीसदी भी नहीं दिया गया कृषि को, यानी जो पिछली बार पिछले बजट में जो आवंटन था उससे भी कम इस बार आवंटित किया गया है किसानों के लिए। तकरीबन 16,000 करोड़ रुपए का जो न्यूनतम आवंटन है उससे भी वंचित रखा गया है, इतना कम मिला है अगर हम सबसे कम एस्टिमेट भी मान के चलें तो। ग्रामीण विकास को करीब 14,000 करोड़ रुपए कम दिए गए हैं। यहाँ हम आपको याद दिला दें कि 2022 एक बहुत अहम वादे के पूरे होने का साल है। इसी साल के बारे में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने दावा किया था कि किसानों की आय दोगुनी हो जाएगी। कितनी हुई है, कितनी नहीं हुई है, इस बारे में हमने बातचीत की खेती किसानी से जुड़ी और कृषि विशेषज्ञ कविता कुरुगंटी से।
जी कविता, आप इस बजट को कैसे देखती हैं?
ये बजट स्पीच सुनते वक्त मुझे नहीं लगा कि ये किसी एक देश की जनता के लिए बजट है, के लिए एक बजट है। सब कुछ फिर से जुमलाबाजी वाला जो नया एक शब्दावली शुरू कर दिया है to talk about 75 years after independence, अमृत काल का नाम। और हम पूछ रहे हैं, आप अमृत काल की बात कर रहे हैं और यहाँ हजारों किसान इस देश के जहर पी के मर रहे हैं, और आपने क्या उनके लिए इस बजट में तय किया है? आप जिस फिगर्स को बहुत प्राउडली अनाउंस कर रहे हैं कि हमने इतने लाख करोड़ रुपए इतने सारे किसानों के लिए खर्च किया प्रोक्योरमेंट के लिए, हम देख रहे हैं कि उसके पहले साल से कम किया आपने, जितना पैसा खर्च किया वो भी कम किया, जितने किसानों को आपने फायदा दिया है वो भी कम कर दिया, जितना प्रोक्योर किया है वो भी कम कर दिया, और आपके पास हिम्मत ही नहीं रहा कि डबलिंग फार्मर्स इनकम जो आपने कहा था कि किसानों की आमदनी आप दुगनी करेंगे, एक बार भी उस बात के उच्चारण करने के लिए भी आपके पास कोई हिम्मत नहीं बचा। और ये है वो साल 2022 आ गया है जिस साल तक आपको दुगनी करनी थी किसानों की आय।
प्रधानमंत्री जी ने कहा था कि 22 तक भारतीय किसान की आय दुगनी हो जाएगी।
हाँ, और सरकारी आंकड़े हमको बता रहे हैं कि आधा भी नहीं हुआ है जितना होना चाहिए था।
और पिछले जो एनएसएस सर्वे में जो निकल के आया है, आपने किसानों को उस दुगनी करने वाली बात का जो टारगेट था उसमें आधा भी आपने आ, हासिल नहीं किया है।
पहली बार देश के बजट में दलितों और आदिवासियों के लिए जो आवंटन होता है उसका जिक्र नहीं है। ऐसा क्यों हुआ, इसके बारे में हमने बातचीत की दलित आर्थिक आंदोलन से जुड़ी हुई एक्टिविस्ट बीना पालिकल से। आइए देखते हैं बीना पल्लिकल किस तरह से देखती हैं कि दलितों के हक में जो आवंटन होना चाहिए था उसमें कितनी कटौती की गई है।
बीना, आपका क्या कमेंट है, कैसे आप देखती हैं इस बजट को?
देखिए, पहले बार इतिहास में फाइनेंस मिनिस्टर ने उनके बजट की स्पीच में पूरा जितना एलोकेटेड अमाउंट है, जितना पैसा आवंटित किया है, उसका ज़िक्र नहीं किया है जो एससी और एसटी के लिए। ये पहली बार हुआ है ऐसा। हाँ, ज़रूर एक दो स्कीम में उन्होंने ऐसे ही कहा कि एससी और एसटी के लिए भी उपयोग होगा, लेकिन जो टोटल
थोड़ा सा आप हमें और थोड़ा सा बता सकती हैं, आप क्या कह रही हैं एक बार दोबारा?
हर साल जब वित्त मंत्री फाइनेंस जब बजट प्रेजेंट करते हैं तो हमेशा वो टोटल एलोकेशन जितना दलितों को और आदिवासियों को मिलना चाहिए, कितना आवंटित हुआ है, वो तो ज़रूर ज़रूर बताते हैं बजट स्पीच पे। लेकिन इस बार पहले बार वो टोटल अमाउंट जो पूरा कितना पैसे आवंटित होता है वो बताया गया नहीं है। तो बहुत ही आश्चर्यजनक बात है हमारे लिए, क्योंकि हम लोग बहुत सालों से ये करते आए हैं और पहले बार ऐसे किया नहीं। तो वो अभी जो डिटेल्स है उसमें वो अभी नेट पे आएगा और उससे हमें पता चलेगा कि क्या एलोकेशन है, क्या है। ये पहली बात। दूसरी बात ये है कि जो भी एक दो बार उन्होंने एससी और एसटी मेंशन किया है, वो एक दो स्कीम्स में मेंशन किया है। ज़िक्र तो डिजिटाइजेशन पे है ज़्यादातर, लेकिन आपको पता है कि वहाँ पे भी जो दलित आदिवासी लोगों की जो एक्सेस है, डिजिटल एक्सेस, वो इतना स्ट्रांग नहीं है, तो वहाँ पे भी हमें प्रॉब्लम्स होगा। लेकिन ये बस अभी उनके स्पीच से मैं आपको ये ये सब बता रही है, लेकिन अभी थोड़ा एनालिसिस करके और बता पाएँगे कि क्या क्या डिटेल्स है उसमें।
एक चीज मैं बीना आपसे जानना चाहती हूँ कि जो आप लोगों का इतने साल का काम रहा है दलित आर्थिक अधिकार आंदोलन का, उसके मुताबिक कितना परसेंट एलोकेशन दलितों के लिए और आदिवासियों के लिए होना चाहिए, ये हमारे दर्शकों को आप बताएँ।
हम्म। देखो, जो अनुसूचित जनजाति और अनुसूचित जाति के जो पॉलिसी है, जो योजना है, उसके तहत जो जनसंख्या के प्रोपोर्शनेट जितना जनसंख्या है उसके अनुसार आवंटित होना चाहिए। तो दलितों के लिए राष्ट्रीय स्तर पे 16 प्रतिशत और जो आदिवासियों के लिए 8 प्रतिशत होना है। लेकिन ज्यादातर ऐसा होता नहीं है। आठ प्रतिशत दलितों के लिए, तीन या चार प्रतिशत आदिवासियों के लिए अब तक जो भी बजट देखा है, अब तक ऐसे ही हुआ है। आशा है कि इस बार थोड़ा ज्यादा होगा, लेकिन पता नहीं क्या होगा, लेकिन जरूर 16 प्रतिशत होना चाहिए दलितों के लिए और 8 प्रतिशत।
बजट में आत्मनिर्भर भारत की बात हुई है और कहा गया है कि इससे कई करोड़ नौकरियाँ पैदा होंगी। सवाल ये है कि जिस तरह से आज का नौजवान नौकरी के लिए दर दर ठोकरें खा रहा है, जिस तरह से अर्थव्यवस्था रसातल में जा रही है, उसमें क्या कुछ शहरी रोजगार और ग्रामीण रोजगार के लिए किया जाना चाहिए था, इस पर हमने बात की निखिल डे से। आइए देखते हैं निखिल डे किस तरह से इस बजट को देख रहे हैं। संक्षेप में हम आपसे जानना चाहेंगे कि ये जो बजट है, इस बजट को आप कैसे देख रहे हैं और खास तौर से ग्रामीण भारत और नौकरियों के संदर्भ में इसे कैसे देखा जाए?
बहुत ही डिसअपॉइंटिंग है बजट। ये दूसरे साल में ग्रामीण भारत के लिए बहुत डिसअपॉइंटिंग बजट है। जब पैंडेमिक का पहला वर्ष हुआ तो उस समय क्राइसिस हुआ तो नरेगा जैसे योजना में उन्होंने चालीस हजार करोड़ एक्स्ट्रा दिया। इतनी आवश्यकता है, जैसे आप और हम पूरा देश जानते हैं कि नरेगा नहीं होता तो लोगों शायद मर जाते हैं, हजारों की संख्या, लाखों की संख्या में। जीवन दान था करोड़ों लोगों के लिए। नरेगा में 40 परसेंट लोग ज्यादा आए काम करने के लिए और 40 परसेंट काम जनरेट ज्यादा हुआ, 40 परसेंट बजट ज्यादा बढ़ा। उसका परिणाम ये था कि 2020-21 में अंत में 17,000 करोड़ फिर भी पेंडिंग रह गया। तो 2020-21 में एक लाख दस हजार करोड़ खर्च होने के बाद भी 17,000 करोड़ पेंडिंग रह गया। उसका मतलब था इतना डिमांड था। नरेगा में हम देखते आ रहे हैं कि जितना कम बजट करते हैं उतना लोगों के ऊपर भार पड़ता है, मार पड़ता है। वो पैसा, वो जब पैसा नहीं है तो वो काम पे आना ही बंद कर देते हैं क्योंकि उनको टाइम से पैसा नहीं मिलता है। और राज्य सरकारें भी कोशिश करती हैं कि नरेगा को लागू नहीं करें क्योंकि उनको मालूम है, मतलब नरेगा के काम नहीं खोले क्योंकि उनको मालूम है पैसा नहीं आएगा तो उन्हीं को पकड़ा जाएगा, केंद्रीय सरकार को कौन पकड़ेगा जबकि पैसा वहीं से आता है। तो ये खेल है केंद्रीय सरकार को नरेगा के गला घोंटने का।
तिहत्तर हजार करोड़ फिर से इस साल किया, महँगाई हुई, इन्फ्लेशन हुआ है, इन मजदूरों की मजदूरी पिछले साल इन्होंने इतना कम बढ़ाया, राजस्थान में एक रुपए बढ़ाया, दो सौ बीस रुपए रोज का, दो सौ इक्कीस रुपए किया। इस साल भी ऐसा ही करेंगे, एक अप्रैल को प्राइस प्राइसेस डीए तो सरकारी कर्मचारियों को तो इकतीस परसेंट, अट्ठाईस प्लस तीन परसेंट दिया और नरेगा मजदूरों को एक रुपए बढ़ाया। तो ये परिस्थिति है और हम सच में घाव पर नमक छिड़कने छिड़क छिड़कने का काम कर रहे हैं। घाव तो आया पैंडेमिक से, घाव आया गरीबी से, घाव आई अनएम्प्लॉयमेंट से। अनएम्प्लॉयमेंट का इतना गजब का चल रहा है, अनऑर्गेनाइज सेक्टर का इतना गजब का चल रहा है। और नरेगा का मजदूर अर्बन मजदूरी में भी उसका एक परिवार का हिस्सा जाता है और ग्रामीण मजदूरी में भी जीवन यापन उनका होता है। और न्यूनतम मजदूरी दो, जो संविधान की गारंटी है, तो आपको दो लाख चौसठ हजार करोड़ की प्रावधान करना पड़ेगा। कहां है दो लाख चौसठ हजार, कहां है तिहत्तर हजार करोड़? नरेगा संघर्ष मोर्चा ने कहा है कि ये तीन लाख सत्तर हजार करोड़ होना चाहिए, क्योंकि वो कहते हैं मजदूरी और भी ज्यादा होनी चाहिए। तो कहां है तीन लाख सत्तर हजार करोड़ और कहां है तिहत्तर हजार करोड़? तो नरेगा को यही प्रधानमंत्री बिल्कुल एक विफल योजना बनाना चाहते हैं, उसका एक उन्होंने तो कहा मॉन्यूमेंट बनाना चाहते हैं, तो वैसा स्मारक यदि नरेगा को बनाना चाहते हैं।
आपके आकलन के हिसाब से कितना बजट होना चाहिए था नरेगा का इस बजट में?
यदि सरकार अपने बहुत ही जिसको जिससे हमारी सहमति नहीं है, हमारी सहमति है कि उनको सौ दिन का प्रावधान करना चाहिए, लेकिन सरकार कहती है कि सौ लोग सौ दिन कोई नहीं मांगता है, तो हम कहते हैं कि मान लो सरकार अपने खुद के 2020-21 के आंकलन देखे तो एक लाख सत्ताईस हजार करोड़ होना चाहिए था, एक लाख दस हजार करोड़ को खर्चा किया, सत्रह हजार करोड़ के पेंडिंग लायबिलिटीज रह गए। उसको महँगाई से जोड़े, और महँगाई बहुत हो रही है, आप और हम जानते हैं, महँगाई से जोड़े मजदूरी भी बढ़नी चाहिए और मटेरियल का खर्चा तो बढ़ेगा ही बढ़ेगा, चाहे आप चाहे या नहीं चाहे, मजदूरों को फिर भी दबा सकते हो लेकिन मटेरियल नहीं दबा सकता। तो आपको कम से कम डेढ़ लाख करोड़ का खर्चा का प्रावधान करना चाहिए था।
हरि अनंत हरि कथा अनंता की तर्ज पर इस बजट पर चर्चा हो सकती है। अलग-अलग पहलुओं को सामने लाया जाना चाहिए, उन पर चर्चा होनी चाहिए। लेकिन एक बात बहुत साफ है कि यह बजट आम भारतीय नागरिक को राहत पहुंचाने वाला नहीं है। निश्चित तौर पर इसमें कॉरपोरेट और बड़ी पूंजी को बहुत तगड़ा फायदा पहुंचाने की भरपूर कोशिश की गई है। लेकिन भक्तगण तो भक्तगण हैं। अब देखिए ना, बजट पेश भी नहीं हुआ था, लेकिन भक्तगण सोशल मीडिया पर शुरू हो गए थे। भक्तगणों में ऐसे पत्रकार बंधु भी हैं जिन्होंने बजट पेश होने से पहले ही इसे ऐतिहासिक बता दिया था। ये भक्तगण लगातार अपने चश्मे के साथ आप तक, हम तक पहुंचते रहेंगे, लेकिन जो सच है उसे छुपाना आज की तारीख में सबके लिए बहुत मुश्किल है। शुक्रिया।